students, हम बढ़ Migration पढ़ रहे थे, इससे पहले हमने बढ़ Migration का introduction वगर रहे यह सारी चीजे पढ़ने की कोशिश की थी और उसके बाद हम पिछले वाली क्लास में हम Types of Migration के बारे में बात कर रहे थे और उसमें मैने आपको Altitudinal, Latitudinal, Longitudinal ये तीन टाइब्स migration की direction की according जो है वो बताई थी है next जो उसका criteria है migration को classify करने का वो यह है कि सारे birds participate करते हैं या एक particular group participate करता है या कम लोग मतलब members जो है species के participate करते हैं तो उसके according जो next type है migration की that is total migration total migration जिसे नाम से बता रग रहा है जबकि एक species के सारे ही members migration में participate करें पूरे की पूरे एक जगे से दूसरे जगे चले जाएं तो इस प्रकार का जो migration है वो कहलाता है total migration और Arctic turn वाला जो migration है Arctic turn के द्वारा जो लिख करा जाता है वो total migration है यह अपने migration के लिए famous है यह Arctic breeding ground से Atlantic तक जाता है and back वापस वहाँ पर Arctic zone में आता है और जो इसके दौरान इसके द्वारा जो shortest distance यह cover करता है वो लग बारह हजार माइल के होती है 19,000 km अप्रोक्स जो यह travel करके और migrate Arctic turn जो है वो करता है और इसमें इसकी पूरे species जो है इसके सारे members जो है वो पट्स पेट करते हैं तो इस प्रकार का जो माइग्रेशन है वो total migration का example है next जो है वो partial migration मतलब सारे जने उसमें हिस्सा नहीं लेते जैसे blue birds में और blue jays जो है कनाडा के और नदर नदे इस्टेट्स के और बार नाउल्स जो है यह migrate करते हैं जो है जो है जो है तो इन में इस प्रकार का partial migration पाय जाता है इन सच केसे सारे गृप के सारे members जो है अपने नेटिव लेंड को नहीं छोलते बल्कि visible होते हैं throughout the year उन में से कुछ लोग जो है चले जाते हैं actually these are the partial migrants because the birds visible in the winter also and not the same as seen in the summer also मतलब summer में भी आपको इवर्ड बान देखने को मिलेगा और winter में मिलेगा तो कुछ एक जो है वो चले जाते हैं finches में, titch mouse, red breast, sunthrush इन यह जो examples हैं यह partial migrants के examples हैं हमारे यहां पे spoonbills और koorts जो है वो भी partial migration दिखाते हैं partial migrants हैं यह लोग भी इनका भी पूरा group जो है migration शो नहीं करता बैलकि कुछ members जो है वो चले जाते हैं फिर दिन और रात के साबसे हमने इस migration को बाटा हुए है diurnal migration and nocturnal migration दिन चर migration और रातरी चर migration जो है कुछ birds जो है डे टाइम में fly करते हैं sick rose है, swallows है, robins है, blackbirds है, hawks है, bluebirds है, jays है, cranes है, pelicans है, ducks है, swans है, gees है, shorebirds है ये सब जो है, ये दिन के टाइम जो है, travel करते हैं suitable place पर फिर ये forage के लिए रुख जाते हैं और इन में से swallows और swifts जो है, ये क्या करते हैं कि जब air में हों, जब ये travel कर रहे हूं, हवा में हूं उस स्तिती में भी ये लोग insects को capture करते हैं, food जो है, वो उड़ते वे भी अपना food ले लेते हैं बाकी ये बीच बीच में stoppage इनका होता है, ताकि अपना feeding जो है, वो complete कर सके हैं इस प्रकार के जो birds हैं, जादा तर ये अक्सर flukes में, मतलब ग्रुप में इनके group को fluke कहते हैं उस ग्रुप में ही ये migration दिखाते हैं, तो ये direnal migration कहलाता है कि दिन के समयन में fly किया जाता है और इनके जो flukes हैं, ये well organized होते हैं, ducks, geese और swans में, और loosely arranged भी हो सकते हैं जिसे swells में होता है, मतलब इनका group एक synchronized way में भी migration दिखाता है और कही बार ये loosely, मतलब कहीं पर भी कैसे भी किसी प्रकार से migration दिखाते हैं तो इस प्रकार का जो migration है, वो direnal migration कहलाता है nocturnal migration में, रात में birds उठते हैं, और जो ज़्यादातर birds हैं, वो ये इसी प्रकार में आते हैं majority of birds, जो है nocturnal migrants होते हैं, इसमें small size birds आती हैं, जिसे sparrows, warblers, threshers, extra ये प्रेफर करते हैं, रात को fly करना, under the protective order of darkness, क्योंकि अंदर में दिखाई नहीं देते हैं, तो अपने आपको enemies से बचा लेते हैं, escape कर लेते हैं और रात में ये fly करते हैं, और daytime में ये break ले लेते हैं, rest लेते हैं, रुख जाते हैं और अपना कोई food होता है, तो भू लेते हैं, and then starts again at the night, और darkness और night जो है वो इनको enemies से production देती हैं, बचाने के काम आती हैं तो इस प्रकार के जो migraine से वो क्यालाते हैं, nocturnal migration Daily migration, कुछ ऐसी birds है, जो daily journey दिखाते हैं, from their nest, by the influence of environmental factors, such as temperature, light, humidity, इसकी वज़े से ये अपने nest से रोजी थोड़ा दूर उड़ते हैं, और वापस लोटाते हैं, तो इस जैसे को उड़े हैं, herons, sterlings हैं, इनमें इस प्रकार का daily migration दिखाए देता हैं और रोज का ही migration है, और back to nest, इनकी activity होती है, seasonal migration, कुछ birds migrate करते हैं, at different seasons of the year, for food or breeding, इस प्रकार के season के according to migration हो, तो उसको हम मौसम के according, तो उसको हम कहते हैं, seasonal migration, ये पाया दाता है, cuckoo's में, swift's में, और swallows में, ये आपको diagram में दिखाए भी दे रहे हैं, शूला, cuckoo's और swallows, ये इस प्रकार का migration दिखाते हैं, वो जे मैंगरेशन के लाता हैं, और summer when CO के रखे हैं, ये शूलाक भी बज़िए आर इसलिए समरी जो है, इसाँड़ाता हैं, जो समरी बज़िए हैं, जो समरी समरो करते हैं, सक्राय् quindi समर गोंसमीर, इसलिए में, इनकी समूला, इसलिए माइ लास्ट जो इसका टाइप मैं आपको यहां बता रही हूँ दिस नहीं है बलकि यह क्या करते हैं छोटी अलम में डिस्टेंस पर किसने किसी वज़े से सेफ्टी पर पसे या खाने के लिए थोड़ा बहुत इधर उदर चितरा जाते हैं फैल जाते हैं तो उसको इर्रेगुलर migration कहते हैं, herons जो है उनमें इवेगरेंट और ही लगरेंट देखने को मिलता, sometimes hurricanes sea birds as far as 200 miles away from the home seas, ये लंबा चले जाते हैं, and there they die either due to exhaustion or due to unknown shores, मतलब उनकी नारों को पहचानते नहीं है, और कई पार exhaust भी हो जाते हैं, exhaustion हो जाता है, इनको ibis, spotted eagle bee eater है, इनमें जो है irregular migration, वेगरेंट migration जो है वो देखने को मिलता है, तो ये हमने different types के migration कौन कौन से प्रकार की हो सकते हैं उसके बारे में बात की, अब हम कुछ general features जो migration के है, the range of migration जो है, ये एक या few miles से लेके thousand of miles तग हो सकती है, different group जो migratory birds के हैं, उनमें लेकिन, इसके लिए important चीज ये है कि, ये particular species के लिए almost constant होती है, मतला निश्चत होती है, जैसे Himalayan snow part rays descend a few hundred feet and cover a distance of about one or two miles, कुछ hundred feet तक ये travel करता है और लगबग एक से दो miles के distances के द्वारा cover की जाती है ऐसे ही कुछ birds जो है अर्थ से 3000 feet के उन्चाई तक जो है most routine migration दिखाया जाता है, कुछ birds जो है वो close आते हैं अर्थ के, otherwise तुझे थोड़े उन्चाई पर, 3000 feet तक के उन्चाई पर ये migration दिखाते हैं इसी प्रकार से speed और velocity जो होती है flight of migratory birds की, ये भी individual to individual, individual और species to species vary करती है फिर ये इतना fast flying नहीं दिखाते हैं, birds जितना की ये migration के time दिखाते हैं, और any other time ये इतना fast flying नहीं दिखाते हैं, बैलकि migration के time ये fast flying दिखाते हैं फिर ये भी देखा गया है कि एक definite line flight की follow करते हैं, और same इनका route रहता है, ये हम पहले भी बात कर चुके birds follow a definite order, which is strictly followed, मतलब definite order में ही ये चलेंगे normally, जो adult है, वो migrate करेंगे आगे, और इनके पीछे जो है, ये animals जो है, वो पीछे की और चलेंगे, इस परकार का जो है, इनका track जो है, इनका इक ट्रैक्ट जो है, इक follow किया जाता है, एक definite order knowledge नहीं है, एक तो wayfinding की problem navigation की, कि अपने रस्ते को कैसे पैचानते हैं, इसके बारे में बहुत ज़़दा knowledge नहीं है, फिर origin of migration कैसे होता है, कैसे ये decide करते हैं, कि अब हमें migrate करना है, इनका conscious stimulus या immediate cause क्या होता है, हम इसके long term cause की बात कर सकते हैं, कि खाने के लिए और उसके लिए जाते हैं, पर अचानक इनको कैसे decide करते हैं, कि अब हमें migration करना है, इन सब के बारे में हमें भुछ ज़़दा knowledge नहीं है, ये से problems migration से समधित होती है, migration के कही सारे advantage हैं, एक तो living range जो है, migration में जो है, change जो है living range में होने के कारण, ये better climate में आ जाते हैं, plantiful, जो है food supply इनको मिलती है, breeding और nesting के लिए space increase हो जाता है, daylight जो है, वो increase हो जाती है, लंबे दिनों में आ जाते हैं, क्योंकि summers, mostly summers में जादा, जो माइगरेट करके summer जहाँ एरिया में जाते हैं, और feeding के लिए, food gathering के लिए इनको समय साथ मिलता है, working hours बढ़ जाते हैं, ताकि अपने off-sprint को feeding अच्छे से कर पाते हैं, अपनी species को बचाय रखने में सक्षम हो जाते हैं, और इसके साथ साथ ये other parts, जो range के जो दूसरे migration के हैं, similarly, there are some disadvantages also, क्योंकि जो, जिसके साथ advantage है, वाहा कही न कहीं कुछ कमिया भी है, कही न कहीं कुछ प्रॉब्लम्स भी है, food और energy requirement के contest में देखें, अगर हम तो ये expensive करता है, महमा परता है, क्योंकि energy बहुत चाहिए इसके लिए, और अच्छा-खासा खाना उनको उससे पहले खाना पड़ता है, अपनी body में इनको fat थोड़ा deposit करना पड़ता है, तो एक तरह से dangerous है, similarly, predation की risk रहती है, उनको शिकार बनाई जने का खतरा रहता है, और climatic factors को भी उनको exposed होते हैं, जो कि पाते हैं, on the way ही वो खता मुचाते हैं, और इसी तरह से कई सारी चीज़ें हैं, जो migratory birds के लिए great problem create करती है, जैसे cold weather है, snow storms है, hurricanes है, shortage of food है, strong current of wind है, fog है, man-made lighthouses, उनसे इनको navigation में problem आती है, mountains है, big buildings है, television के towers है, अब तो mobile के towers है, और salometer beams जो होती है, airports पे, उसके द्वारा, इन सबसे इनको, जो है, migration में problem आती है, high towers और lighthouses, जो है, वो migratory birds का कई बार death का का कारण, हमारे द्वारा मनाय है, जो ये lighthouses और towers है, वो इनकी मौत का का कारण, इनकी मृत्तिव का कारण, मनते हैं, तो हम इनकी death के लिए, कई बार, migrants के लिए, हम लोग responsible हो जाते हैं, और amusement के लिए, और मानव को शिकार का shock है, उसके लिए भी इनको problem आती है, कई बार इनको shoot कर जाते हैं, मानव के द्वारा, तो उससे भी इनकी life, जो है, वो खदम हो जाती है, तो ये कुछ, जो है, migration के फाइदे हैं, तो साथी साथ, इनको कुछ disadvantage भी हैं, कुछ नुकसान भी हैं, birds को migration के द्वारा, तो that's हमने, हमने, हम पे migration क्या है, और कितनी प्रकार का हो सकता है, और किस तरह से होता है, birds में, इसके examples, इसके advantage, disadvantage, इन सब के बारे में बात करें, all is sufficient for the birds migration, next time, हम next class में एक अलग चप्टर जो है, वो, discuss करेंगे, thank you